कि रिंग रोड पहुंच किया है सर वैसे कौन से हॉस्पिटल में लेके जा रहे हैं आप लोग कार्ट रोड हॉस्पिटल में जहां पर क्राइम हुआ है वहां पर कौन कौन है अधी कि एस इस गोपाल और एसाइए मधुमती दोनों स्पॉर्ट में है सर सिगनल को बंद करके एंबुलेंस को राफ्ता दीजें कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 तो आपका नाम जान की है हाँ जी और आपके पती का नाम आकाश हाँ शादी कब हुई थे आपकी दो हफता हो गया यह लो मेरिश्ट थी आप अरेंज मेरिश्ट हम छही साल से प्यार कर रहे हैं माबापने शादी कर रहा है आपके पती की तरफ से या उनकी फैमिली की तरफ से दहच के लिए कोई क्या आपको टॉर्चर किया नहीं कल आपके और आपके पती के बीच में जगड़ा हुआ था कि नहीं तो आखिर आपने उसे क्यो मारा तुमसे सवाल कर रहो है तुमसे अगर कुछ भी नहीं था तो छे सालों से प्यार किये पती को इतनी बेरहिमी से क्यो मारा आकाश और कितनी दूर जाना है बेंगलूरू में घर लिया है तो डॉलर्स कॉलोनी या बेस्विस नगर में लिया होगा मैं तो यही सोच रही थी मा यहां से 30 किलोमेटर में बेंगलूर है आज का भाव और पॉलूशन को देखकर कोई भी सिटी के अंदर घर नहीं लेता है मा रिंग रोड पकड़ने तो 20 मिनट में मैं आफिस पहुँच जाता हूँ तुमारे वाज सही है लेकिन मेरी बहुँच शहर में नहीं आई है अगर अरजेंट हो तो कैब मिलेगा क्या बताओ ज़रा पापा बस यही एक प्रॉब्लम थी गाड़ी नहीं थी तो बहुत तकलिफ थी कैब या टेक्सी में जाने के लिए बहुत पैसे लगते हैं एक हफते का सारा सामान पहले से लेकर रखना पड़ता है यहां पर बहुत सारे घर हैं यहां सिर्फ तीन फैमिली रहती हैं वहां एक फैमिली है लेकिन वो लोग किसी से बात नहीं करते हैं यहां पर मेरा फ्रेंड मोहन है मैं और वो एक ही ओफिस में काम करते हैं मोहन मोहन जो भी व लेकिन अच्छा है बेटा कितनी शान्ती है यहां पर हां लेकिन अभी तुम आ गई तो पता नहीं क्या होगा फिर स्टॉप इट चंद्रू ठीक है ठीक है है घर आ गया है उतर ठीक है उतरती हूं मेम सहाब आ गई नमस्ते मेम सहाब यह गोविंद है नमस्ते सहाब नमस्ते मेम सहाब यहाँ पर जब से काम शिरो है तब से यह लोग यहीं पा रहें सारा काम यहीं लोग करते हैं ठीक है यह लोग डीजी सर क्या है राधिका मोहन वह आकाश है ना और आकाश की फैमली वाले कर दो है ना रुकिये रुकिये आरती उतारोंगे आप सब्सक्राइब मंगल आरती उतारों रें आकाश और जानुरें अंदर आ ये मेंसाहाब पहले दायां पैर अंदर रखना तुझे बोर हो रहा है बोलके मेरा सिर्खा रही थी अभी मेरी फ्रेंड फैमली आ गई अच्छी कंपनी मिलेगी ना आप खुश हो ना आरे नारियल तो काला निकल गया यह कैसे हुआ ठैंक्स बेटा राधिका क्या है मोहन इसको देखो दो ब्रेक्षट लिए जा रहा है अरे एक उसके लिए एक दादा जी के लिए क्या दादा के लिए दादा आव मुझे देर हो रहा है नाश्ता करो आप नश्ता नहीं खाओगे क्या मैं ज़्यादे दिर वेट नहीं कर सकता आरे मैंने ने कहा था ना अपने दादा से बात करता है यह यानि कि पापा से एक हपते से उनके साथ खेल रहा है आप उसके साथ थोड़ा टाइम स्पेंट करोगे ना तभी आपको सब कुछ पता चलेगा ना लेकिन आपके पास तो टाइम ही नहीं है आप थोड़ा टाइम निकालिए ना अपने बच्चे के लिए दादा आप किछ भी खा सकते हैं ये जूस तो पीलो तुम बिल्कुल चिं दादा आप मँझे जादा वेट मत करो चल्डी से ये चूस पीलो हुर। किया देख रही हूँ घर अच्छा है ना क्यूं रोज यहां पार्टी करते हो क्या पार्टी क्या पार्टी घर में ड्रिंक की स्मेल आ कहां मुझे तु नहीं आ रही है पीने वाले को नहीं महसूस होता फिर से पीने स्टार्ट कर दिया क्या है मैंने गब से पीने स्टार्ट किया तो ने देखा है क्या दोबारा अगर पिया न तो पिया तो क्या करोगी तुम्हें जान से मार के जेल चली जाओंगी तो मुझे मा तो अधिक है माँ अरे ये के है बिटा इसे कुल गया मा इसे मार्केट से आया वा डेस्ट भीन है इसमें एक सेंसर है कोई पास में जाता है तो यह अपने आप खुल जाता है और जैसे दूर जाएंगी अपने पंदो जाएगा मैं दूर टीये रेड़ी वान टो थ्री यह अरे सेम टू सेम तुम्हारी मा की तरह जब वो दूर रहती है तो चुप हो जाती है और पास आती है तो मुह खोल देती है पापा आप दूना हमेशे लड़ते हैं चली ओपर चलते हैं चलो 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 बहुत अच्छा है बेटा आखाश बाहर से देख कर लगता नहीं था कि ये घर इतना बड़ा है लेकिन सच में ये घर तो बहुत बड़ा है कितना स्कॉएर फीट हो गईτο है बस चार अदर पानसो स्कॉर फीट है खर बड़ा खरीदना बड़ी बात नहीं उसको मיैंटेंड करना बड़ी बात है खरीदने के दो दिन बाद सब पता चल जाता है समझ गए हाँ चलिए रूम दिखाता हूं चलो पीटा अरे यह क्या फैन भी संसर सिस्टम से करा दिया यह सिर्फ नहीं है मा आप अंदर जाओ मैं जाओ मा अंदर जाओ मैं अकेली जाओ मा क्या यह लाइट भी आटोमेटिक है हम घर में जहां जाएंगे वहां लाइट ऑन ओफ होती है और इसका बिल भी जादा नहीं आता है फैन्टास्टिक सुपब बेटा यह बहुत अच्छा है अच्छा इस घर में और क्या विचित्र है अरे तुम से बढ़कर विचित्र कौन ह नहीं है प्यारी श्टॉप इट चंदरू अरिजाए छोड़ो ना देख लेगा तों क्या ओग्यों को देख लीगा देखने हो जो देखेगा आँक बुनकर लेगा तुम्हें तुम्हें बेटा दो दिन में आश्विन माँ खत्म होगा लेकिन तुमने अगर जल्दबाजी किया ना तो तुम्हारे पिता की तरह लड़का होगा माने देख लिया ना अरे है पिछले एक हफते से विक्य किसे से बात कर रहा है और यह ड्रॉइंग बनाता है आज कल बच्चे अपने मन की बात हमें ड्रॉइंग से बता सकते हैं यह है विक्य के बनाए कुछ ड्रॉइंग्स देखिए है कि सारे ड्रॉइंग्स में एक चीज़ कॉमन है। विक्य और विक्य के पास खड़ा एक आदमी वो आदमी कुछ है आप पहचान सकते हैं मदलू करक देख ने से तो लग रहा है कि इस का मेरी पिताîne जी से करते हैं क्या नहीं मैडम विक्की पैदा होने से पहले से चला गया और अच्छा एक और बात विक्की अखेले में किसी से बात भी करता है यह मुझे कुछ बच्चों ने कंप्लेंट किये हैं वो घर में भी ऐसी हरकते करता है क्या वो इस तरह से नए नए खेल खेलता रहता है कुछ पूछो तो कहता है मैं अपने दादा ची से बात कर रहा हूँ जैनरली बच्चे बड़े होती होते उनके खेल भी चेंज कर लेते हैं आप चिंता मत करिये इसके लिए वो बहुत दिमाग वाला लड़का है ये चोटी से समस्या है मान लीजे आप फिर भी उसे चाइल्ड साइक्याट्रस्ट से दिखा सकते हैं चाइल्ड साइक्याट्रस्ट को दिखा हूँ नाधिंग टो भरी विकी को कुछ नहीं होगा पहले से ही सावधान रहने के लिए हमारे डाउट्स का क्लियर होना और टेंशन फ्री रहना ज़रूरी है ये लीजे आनन्द शर्मा का विजिटिंग कार्ड है ये ये चाइल्ड साइक्याट्रस्ट बच्चों को ये ही कंसल्ट करते हैं आप शर्मा जी को एक बर कॉल कर लीजेगा आई थिंग एकन हेल्प ये जानू अगर मैं बेड्रूम में नहीं जाता हूँ ना तु वो उधर से वापस आएगी और डश्ट्बिन कितरा आप मेरा मुख होल देखी हम चलते है सुनिये थाना का लिया ना उठिये बेड्रूम में जाएए क्यों हस रहे हो तुम लोग इन्होंने कुछ कहा क्या नहीं ऐसा तो कुछ नहीं कहा नहीं और आप लोग ऐसे ही हसने लगे क्या मैं जानती हूँ मुझे कुछ कहे बिना इनको खाना हजम नहीं होता है और नींद भी नहीं आती है अरे मैंने कुछ नहीं कहा, इन दोनों को अपनी हाल पर छोड़ दो, ठीक है ना बेटा, तुम लोग भी खा के आओ आराम करो, दस बज रहा है ना, हम दोनों को भी विस्तर पर चलना चाहिए, सुनिए, दो दिन तक मैं अपनी बहु के साथ सोँगी, और आप अपने बेटे क साथ हो जाईए, समझे की नहीं, ना समझ कहीं के, अरे, ऐसी स्कीम भी है क्या, बेटा, I'm sorry, Aakash, जानू, विशु आल दा वेस्ट, कल सुभा अगर तुम्हारे कान को सही से सुनाई देगा, तो तुम्हारा कान क्यूट है, तुम्हें स्पेशल समाचार सुनने को मिलेगा, मेरी कान, इती क्यूट है क्यों, समझ मैं ली एका, शानल आप, शानल, आप, कान, समाच, बारर किम०ा कि तुम्हारे कि यह दो में हमें,egen हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है कहां जाओ कि अब तो मुझे नहाना है नहाना है मैं अभी तक नहाया नहीं है कि अच्छा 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 अब मुझे नहाना है तो बाढ़ जाओ हुचा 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 पुप LIVE लिए ब्टेराउ बर्ट प्राइम कर सकार्फ। प्रुट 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 मैं तो इस रेयाउट का पूरा राउंड मार के आ रहा हूँ यह पुरे गाउंच ऐसा लग रहा है बहुत अच्छा है मुझे बहुत भूक लग रही है नासा रेडी है ना कब करेडी हो गया बनाई हो दो सा वाओ तुमने क्या बनाए लेकि आती हो अधर है आव बैठो अकाश्ट वह बंद करो पहले नाश्टा करो लो लाओ आज रात को तुम्हारे फ्रेंड्स आने वाले थ खतम हो जाएगी कि खतम होते ही आज आएगा माँ खाना खाके किचन में काम शुरू करेंगे अपने घर में बड़े बरतन है ना नहीं है माँ शौपिंग करनी पड़ेगी बहुत दूर है अपने पास टाइम नहीं है आज मैनिश करेंगे कैसे भी ठीक है जो कुछ भी घर म नहीं होगा उसकी लिस्ट बना लो हम ले आएंगे हम दोनों चलेंगे साथ में देख लाना चाहिए उसका उपयोग तो पूरे जीवन भर होगा हम उसको ऐसे फेक तो नहीं सकते हैं ना हमें पसंद ना हो तो भी तू साथ रहना ही पड़ता है पिट चंदुरू मेम साहब मैं बाजार से सबजियां ले आई हूँ अच्छा किया सुनो मैं सबजियां काट देती हूँ मैं गाउं से मिर्चिल आई हूँ तुम उसे तैरस पे सुखा दो और फिर आकर मेरी मदद करो समझ गई ना थीक है मेम साहब गुलाब जामुन पहले से त्यार करना पड़ेगा शाम के पाटी सबरदस्त होगी हां पाप गड़ी नहीं क्या तुमको पापा देख रहे थे ना क्या देख रहे थे कि तुम्हारी हरकते देख रहे थे मैंने क्या किया मैं तो यहांब इट रहें तुम्हें क्या क्या थे तुम्हें लेखे हुर अज रात में पार्टी होने वाली है ना इसलिए गुलाब जामुन बनाने के लिए आठा तैयार कर रही हूं तुम आठा विलाते हुए कितनी अच्छी लग रही हो तुम तो बहुत सक्सी लग रही हो प्यारी स्टॉप एट चंद्रो तुमने अपने बेटे और बहु को देखा और उन दोनों को देखकर बजहें एक सबर्तस ताइडिया आया है क्या है हमारी उमर 60 की होने वाली है हम आनि मून के लिए सकलेश पुर जाएंगे सकलेश पुरानिमून के लिए पसंद नहीं तो जाने दो ना कहीं और चगे चलेंगे बैंकड़ कोक आप जहां लेचलेंगे मैं चलने को तयार हूं तुम्हें पसंद है लेकिन बात बताना नहीं चाहती चोर्णी कही कि उस्टा इट चंद रहा हुँ मामी मेरी दूसरी स्लेपर नहीं देख रही है यहां है बेटा देखो ना यह लो पहल लो मोहान हम रेडी है मैं भी रेडी हो गया मैम साब तैंक्स गोविंद मैं चलता हूं मैम साब यह क्या है खाली हाट जाए तो अच्छा नहीं लगता है ना इसलिए मैंने मिठा ही मंगाली है ओहो फॉमेल्टी मान लिया चलो चलते हैं चलो बेटा क्या आंटी आप कल गाउं जा रही हो चार छे दिन और रोख जाती नहीं बेटी और दो दिन के बाद अच्छा दिन शुरू होने माला है मेरा बेटा और बहु फॉरें में हनीमून मनाने जाएंगे इसलिए हम लोग कल गाउं जा रहे हैं आंटी खाना सूप अब है राधा तुम आंटी से खाना बनाना सिख लो अरे यह मैंने नहीं बनाया यह तो मेरी प्यारी बहु ने बनाया है रियली नाइस जानकी ठांक यूँ कैश्य क्या है तुम्हारा बेटा सिरचुगा के बैठा लेकिन खाना नहीं खा रहा है पापा उसके साथ का कोई है नहीं तो बो प्रिछोग करें the video यह यह रखे लिकेव से इस्वाज़ागे और ज्टोच में फारे कारवेश यह रिफ नना है यह रखेव यह बाल है यह रखे लोगे यह बडेकर वारे कंप नोगे लिफेकर प्रेड़ बनाटना जानू काजू वाली खीर कहा है सभी को दे दो बेटी मोहन काजू की खीर बहुत पसंद करते हैं और मुझसे हमेशा बोलते रहते हैं कि अपनी मां से सीख कर बनाया करो खाओ बेटा थेंक यू है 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 यह लो मैंने सिर्फ यह गुलाब जामुन बनाई है तुम यह लो यह लो विकी कम यू बस करो आंटी बहुत तुम लो अकाश तुझे दूं क्या थोड़ा सा तुम किस से बात कर रहे थे विकी कैप्टेन राजू से कैप्टेन राजू वो कौन है वह यह घर का ओनर में हूं यार कौन है कैप्टेन राज उससे बलो हुआ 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 है ठीक है राजू बोलता हूं मैं क्या बोला तुम्हारा दोस्त पेट भर के खार लिया ना अब अपने घर जाओ बोल रहा था जब नीद आएगी तो इस तरह के पागलपन करेगा ही बिल्कुल अपने पिता पर गया है नेक्स टाइम जब यहां आना तो अपनी वाइब को भी लेकर आना ठीक है नेक्स टाइम यह सिर्फ अपनी पतनी को ही नहीं अपने बेटे को भी साथ लाएबा वैसे तुम्हारी बेवी की डिलेवरी दे उसका क्या हुआ दो दिन में बच्छा हो जाएगा मैं भी गाउज जा रहा हूं आपको जरा भी शर् आने के लिए गूमते रहते हैं राद भर दस चक्कर लगाएंगे की चन के राद भर घूमता रहूंगा लेकिन यह राद भर खर राटे मारते रहेंगी आँ चलती हूं अब अंकल चलती हूं चलता हूं आपको अ अजय को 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 अज झाल झाल अरे सुन्दर्यों तुमने इसका एक अवतार देखा है तुम एक हपते साथ में रहो हर रोज एक अवतार दिखाएगी नए नए अवतार दिखाएगी अव चुप रही है अरी इसे शादी करने के बाद तीसरे तीन ही हार्ट अटैक से चला गया होता एक दिर रात में मैं सो यह सामने आई आधी रात को आग भाण के देख रही थी मैं भी तुम्हारी तरह दर के घबर आ गया था ऐसा करके उस दिन मेरे ससुर्ची बोले अरे इससे नीद में चलने की बीवारी है तो में डरने की जुरूरत नहीं है अरे हम लोग भी आहां डर जाते थे गर पर तुम् समझाओ इसको बिचितर बात यह है कि यह कहीं भी बिस्तर लगा के आराम से सो जाती है अरे हमने कार पार्किंग की कार पार्किंग के बीच में ही सो गई थी अरे इसको ठंड लग जाएगी ऐसा सोच करके मैंने बैट सील उड़ा दिया था इसे ठीक है देर हो रही है मेरा तुम घर में बैटके करोगी क्या इनके साथ चले जोना वो लोग कोई परसी में जा रहे हैं वहां मैं क्या करूंगी जाके अहां लेकिन इतने बड़ी घर में तुम मुझे अकेले छोड़के ऑफिस जाओगे नहीं हफते में पांच देन चुट्टी लेके तुम्हारे करने वाली हो आइड़न नो मेबी ब्लू क्या ब्लू हां साडी ब्लू वह बात नहीं अंदर क्या पाहनों कि अकाश ओके फोन करना मुग रोवाइंटिक पाते करेंगे तुम्हें शर्म नहीं आती ना जो ओके बाइब बाइब आती राहीं झाल कर दो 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 दाद़ जी चीटिंग मत करिये इसको यहां रखे है हाँ अब मेरा मंत्री आपके सैनिक को मार देगा फिर आप क्या करोगे इसको जैस खेलना किस ने सिखाया क्या तुमने सिखाया नहीं मैंने तुमने सिखाया दादा जी जल्दी खेलो और कितने देर लगाओगे तुम किसके साथ खेल दादा जिक के साथ दादा कहा है यहां बैठे आपको देखो यहां अगर दोबारा दादा का नाम लिया ना तो तुम मार खाओगे जा बैट लेकर आओ चलो बाहर खेलते हैं मैं आपके साथ नहीं खेलूंगा जाओ विक्की रुको विक्की बेटा क्या मोहन चोटे क्यों मम्मी दादी मुझे हमेशा दाटते क्यों रहते हैं विकोज यह लबस यू सो मच बेटा ड़ी तुझे बहुत प्यार करते हैं इसी ने तुझे डाटते हैं बेटा तुम मेरी हेल्प करोगी तो चलो मेरे साथ हाँ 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 अंटी मम्मी ने यह बाक्स भेजा है ओके क्या विक्की कूल की छुट्टी थी आज नहीं मैंने छुट्टी कर लिए अंकल के प्ले स्टेशन में मैं गेम खेल लो क्या ओके शाँ खेल लो टांट्स आंटी हाँ राजू तुम भी गेम खेलोगे क्या देखो वो प्लू कार्ट मेरी है और वो पुलिस कार्ट भी मेरी है समझें राजू गेम खेलना नहीं जानते हो स्लो खेलो मेरी कार से मट टक रहो समझें राजू तुम्हें गेम खेलना नहीं आता तुम मेरे साथ मत खेलो जाओ जानकी विक्की विक्की क्या ते नहीं हो तुम वह उपर क्यों चड़े थे ममी मैंने चड़ा था क्याप्टन राजू ने मुझे चड़ा दिया राज साज करता रहेगा तो एक मारूंगी तुझे चल घर चल सुरी जानकी जानकी चल घर चल तेरे पापा को सब कुछ बताते हैं मैंने कुछ नहीं किया पापा कुछ बढ़ रहा मामी अरे इतना धर के हॉरर फिल्म पूल देखता है मैं चैनल चैंज करता हूं ने ने मैं देखने चाहती हूं देखेंगे अच्छा लग रहा है मुश्किल है और फिल्म से डर लगता है और देखना भी है जाने है अगर तुमको दरने का इतना ही शौक है तो टीवी बंद कर दो और अपनी सासू मा की सकल लगातार दस मिर्ट तक देखती रहूं तर से बुखार भी आ जाएगा जाओ फिल्म देखोना यसको का उन देखता है मोहन तुम अपने बच्पन में बहुत शरारत किया करते थी क्या तुम बच्पन में पेड़ पर चढ जाय करते थे वह से बच्पन में तो मैं पेड़ पर चढ़ता था मैं बिल्कुल स्पाडर मैन के जैसा था इसलिए तुम्हारी बंदर वाली हरकते तुम्हारे बेटे में आ गई हैं क्यों क्या गया उसने आज वो आकाश के घर की सीलिंग फैन पर चड़ गया था सेलिंग फैन में किसने चढ़ाया उसे वहां जब मैंने उससे पूछा तो उस से मिलने जाएंगे चलो सोते हैं सुबह जल्दी उठना है हुँँआ है कि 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 थ झाय का कि क व क प्यार आज करते हैं मा यह स्प्रेइड आलिये तो दर कम होगा इधर दो मैं डालता हूँ इधर लगाँ मा मैं टिकेट कैंसल करूं क्या आप बात में चलिए जाना ठीक हो जाएगा हमारी टिकट को छोड़ो तुम्हारी इंटरनेस्टनल टिकट है आखरी मिनट में कैंसल करोगे तो लास होगा न ऐलेक्ट लाम हो गया ना फिरेटिए चम भाई ठीकेट तुम्हारी कोई के तब समझोगी चलो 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 सूपे की चरह आपत्सां के तुम नीद में चलती और बाहर गिर जाती तो उपर और गोविंदा गोविंदा नाम जबना पलता है पापा आप चुप रही है ना लगता है माँ को बहुत दर्द हो रहा है इस परे करने से दर्द कम हो गया है बेटा जानू तुम वहां पहुंचते ही हमें फोन करके बताना की सेफली पहुच गई हमें फोन करना भूलना मत मैं फर्स्क्लास की सीटों में बहुत सो विदाएं होती है उसके बारे में क्या सोचा है एक्चुली मैं वो फर्स्क्लास सर्विस के बारे में नहीं सोच रही हूं मैं यह सूच रही हूं कि फर्स्क्लास सीट में आप और मैं बापरे मुझे तो बहुत खुशी होती है सोच के यहां पर हम एक बार आप मुझे टच करो अरे हां यहां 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 तो वहां मजा नहीं आएगा ठीक है जाओ आओ बेटा ट्रेंड का टाइम हो गया है हाँ चलो मैं लागिज बैक करती हूं वैसे आज कौन सा कलर स्टॉप अकाश आग खुलो ओकी जीब दिखा बटा ठीक है दिन में तुम क्या खाते हो इटली तुम रोज इटली खाते हो हाँ डॉक्टर यह रोज इडली खाता है कभी कभी मैं इसे क्यलोग्स खिला देती हूं बेटा जरा इदा रहो रोज दूद तो पीते हो ना मजे दूद नहीं पसंद तो तुम्हें डूसा पसंद है वह अभी मजे पसंद नहीं है तो तुम्हें क्या पसंद है चौकलेट येलो चौकलेट एक और दीजे वह मैं अपने दादा जी कर दूँगा ओ सारी येलो थांक्स अंकर ये बताओ तुम्हार दादा का है यही तो बैठेर ओके बिटाओ किवे अशा तुम्हार अपने दादा के साथ के रहो जाओ ओके कि सरेक्सेयर रिपोर्ट हाँ थैंक्यूं है और कि सुनिये अब के बेटे के बारे में बताने से पहले मैंने के पेसेंट को हैंडल किया था उसके बारे में बताता हूं देखिए ये लड़की का नाम कलपना है अभी इसके उमर अठरा वर्स की है इसे सोला साल की उमर में मेरे पास लाए थे इसके परिवार वालों ने भी बहुत कश्ट सहा ये लड़की सारे विशह में एक साल फेलोगी सुनो एक बार उसने डिप्रेशन में जाने के बाद आत्मात्या करने की कोशिश की ये लड़की एक दिन उसने सारी किताबों को लेकर रूम बंद करके पढ़ने लगी और मेरत करने लगी उसने दसवी क्लास में चानबे परसेंट मार्क्स लेकर पास हो गई कैसे बताएं कि दिन भर उसके पिता उसके पढ़ाई के साथ दिखाई दिया करते थे लेकिन सस्क तो ये है कि उसके पिता उसके पैदा होने से पहले मर चुके थे अभी वो अच्छी तरह से पढ़ती है और उस वक्त से उसके पिता कहीं नहीं दिखाई देते अब तो वो जैसे मायावियों की तरह ही गायब हो गए लेकिन इस केस के बारे में आप हमें क्यूं बता रहे हैं? बताता हूँ, बताता हूँ ये देखिए ये उसके सिर का एक्सरा है ये 16 साल की उमर में कलपना के सिर का एक्सरे है और ये इसे देखिए विक्की के सिर का एक्सरे है इन दुनों एक्सरे में खास्यत है ये देखिए दोनों में छोटे-छोटे ब्लैक स्पोर्ट दिख रहे है इनके आंतरिक भाग में अंतर है मतलब जब बच्चा पैदा होता है और दो साल का होता है तब तक ये माथा है ना बहुत ही कमजोर होता है, जब बच्चा 6 साल का हो जाता है, तो ये माथा मजबूत हो जाता है, इस तरह से. विकी, अभी तक उसका माथा मजबूत नहीं हो रहा है. बहुत साल पहले हिंदू और बुद्धोज के माथा के अंदर भी, ये जो दिख रहा है ना माथे पर. ये इन सहस्त चक्रों पर भरोसा किया जा सकता है, मतलब ये जो चक्र है ना, इसको spiritual gateway कहते हैं, ओके, और medical science वाले भी मानते हैं इसको, science की बात हो, या वेदान्त की बात हो, दोनों को मिला कर, simple बताएं, simple बताएं, तो छोटे बच्चों एक साल तक होने तक, उन्हीं आत्म माँ से छोटी बच्चों को connection है, और इसे ही spiritual connection कहते हैं, तो उसको आत्मा दिखते हैं क्या? हाँ, और उन्हें ये आत्मा दिखाई भी देती हैं, और जिनको आत्मा दिखेगी, वो बात भी करेगी, और आत्मा बाते करेंगी तो उसे सुनाई भी देंगी, कल्पना का माथा जब से स्ट्रांग हुआ, तब से उसको उसकी पिता दिखना बंद किये, विके के विशय में भी ऐसा ही होगा, ये मैं कहना चाहता हूँ, वाव, क्यों, भरोसा नहीं है? सब्जेक्ट बहुत ही है भी है, सौरी, नो ओफेंस, पर आपके बात मुझे भरोसे वाली लगती है हमें समझने वाले कुछ लोग इस बात पर भरोसा कर लेते हैं, भूत आये तो कुट्ते भोगने लगते हैं, ये बात कोई माने याना माने लेकिन सच है, जब भूकम बोर सुनामी आते हैं तो बक्षियों को और जानवरों को सबसे पहले मालूम पड़ता है, ठीक उसी तरह से बच्चों के पास भी वो सेंस होती है, और हम लोगों के पास बिल्कुल नहीं होती है, बच्चों के दुनिया के बारे में हमने बहुत सारी रिसर्च किये हैं, इसलिए उस पर विश्वास करना पड़ेगा, समझ गये और विकी को उसके दादा दिखाई देते हैं, अब यह भरोजा करना आप क्यो पर्डिपेंट करता है। अगर उसको यह सच दिखाई देता है, तो विकी किसी दिन अपने दादा के बारे में सवाल करेगा। नहीं तो विकी ने अपने दादा को इमेजिन किया ऐसा समझेगा। इमेजिन करने दो, इसमें क्या गलत है। अगर विकी नॉनवेज नहीं खाता तो कोई बात नहीं। समझें। केल्सियम सप्लीमेंट शुरूगे जिये। माथे के उपर का भाग स्ट्रॉंग हो जाएगा। स्ट्रॉंग होने से मदब भी लेगी। दिखें, मोश्ट इंपॉर्टन बात यह है कि आप दोनों को अपने बेटे को ज़्यादा समय देना चाहिए। उसके साथ खेलिए हपते में एक बार उसे बाहर ले जाए। तब आप देखोगे कि विकी पर बड़े अद्भुत बदला होने लगेंगे जो आपको महसूस होंगे। दादा जी यह लीजिए अच्छा है यह। क्या नहीं चाहिए कोई बात नहीं मैं खा लेता हूँ। विकी चलो चलते हैं। विकी मेरी बात ध्यान से सुनू। आज से सारे खेल हम साथ में खेलेंगे। कोई भी खेल खेलना मुझे वोलो मैं साथ में खेलूँगा। और दादा के साथ राज के साथ खेलना बंद करो। समझे नौ। दादे जी को मैं बहुत प्यार करता हूँ डाडी। दादा मर चुके हैं। तुम्हारे पैदा होने से पहले वो मर गए थे। वो इस दुन्या में नहीं है समझे। दादी। क्या है। दादा जी ने आपके सीट पर लगाने बोला है। दादा का नाम नहीं लेना है कहा ना तुझे। कि मोहन बच्चों के साथ ऐसे बात करते हैं क्या। तुम इससे ज्यादा प्यार करती हो महेंगा पड़ेगा तुम्हें। मुल्चों के बहों एपके प्रे ना? कुछ तुम क्या कर रही हो मैं पैकिंग कर रही ती अच्छा तुम कभा होगे मैं जल्दी आओंगा यह युनो सम्तिंग बस कुछ ही दिर में हम दोनो माइल्ड हाइक क्लब में चलेंगे माइल्ड हाइक टुब यह क्या है हम दोनों कि पहली राथ 10 किलो मेटर उपर मतलब फ्लाइट की फस्ट क्लास केबिन में होगी मतलब मेरे तौस्ते एक क्लब ओप इन यह तो हमें भी गुलाया है सो हमें भी वहाँ मेमबर्शिप मिल रही है हमें वो क्लाब मेमबर्शिप नहीं चाहिए लेकिन मुझे चाहिए हे जानो यह संदगी में पहली बार अपॉर्चुनिटी लाइफ में और हम दुनों साथ में रहेंगे कितना मसाएगा न ची स्मेल आरी है यह बेटशीट यह मैं नहीं घर में दारू के स्मेल आरी है कि मुझे नहीं आती है इसमेल तुम्हें क्यों आती है ओ मैं तो भूल गया तुम तो बहुत जादा संसिटिव हो ठीके ठीके घर जल दियाओ हाँ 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 कितने मजे की फ्लाइट है है साथे दस बजे हानीमून इन फॉरें यह लगी ब्रादर ऑल देश्ट थै आकाश आकाश सब कुछ गरबड हो गया कितने मजेश दॉरें कितने मजेश ब्रादर गाईट आकाश गया भाईट हो गयाँ है सर प्लीज, ट्राइटो अंडरस्टेंड, इट्स माई हनीमून, फ्लाइटिकेट्स होटल नुम्स के पेमेंट हो चुके हैं, ये सब लास्ट मोमेंट पे कैंसिल करेंगे, तो सब गड़बल हो जाएगी सर, अगर तुम हैदराबाद नहीं जाओगे, तो हमें कंपनी बंद कर न पड़ेगा, आकाश, सर, वो क्या है न, प्लीज, ट्राइटो अंडरस्टेंड, सिर्फ एक कंप्यूटर नहीं, पूरा का पूरा में सर्वर ही कोलाप्स हो गया है, पी पी यो ऑपरेशन सब डाउन हो गया है, आपको हैदराबाद जाना ही पड़ेगा, और कोई रास्ता नहीं है, कोई रास्ता नहीं है, शाहो तो कल मॉर्निंग फ्लाइट में वापस आ जाईए, हानी मून के लिए आप कल चले जाना, कंपनी सारे के सारे खर्च उठाएगी, नो सार, आई कांट, सुनो, कांट नहीं, कीट नहीं, आपको हैदराबाद जाना ही होगा, नहीं तो मेरे नौकीरी के साथ साथ, तुम्हारे नौकीरी भी चली जाएगी, Nah! हाई एजनू क्या कर रही हूं तो मैं फिल्म देख रही हूं फिर से और मूवी देख रही हूं आप अभी तक आय क्यों नहीं सौरी बेबी बैड नियूस आज रात में हम नहीं जाएंगे वाट क्या हुआ है इसलिए मुझे वहां जाने के लिए कह रहे हैं कब जाना है दो ग नहीं जा सकता हूं चीक है तो मौपस कब आओगे मैं मौनिंग फ्लाइट में वापस आता हूं ना बेबी तो हमारे टिकेट्स मैं रेशेडूल करता हूं एक्चिली औस्रेलिया के लिए कल टिकेट नहीं है ना मैं नौर्थ के लिए बोग करता हूं अरे वो वो माइल सब्सक्राइट ब्लाग पहना है सुनो मेरा दिमाग पढले से खराब है तुम ओर टेंशन मतु जल्दी आओ अब ओके तुम्हारे उटने से पहले मैं तुम्हारे सामने आजाओंगा ओके लव यू लव यू तू बेबी बाई बाई झाल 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 प्रप्राइब कर दो भाल झाल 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 यहां पर सब कुछ गड़ब हो गया है लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि यहां फाइंड उट हो गया है मॉर्णिंग कैसे भी काम हो जाएगा ठीक है तुम सोचो मिस्यू बाइ बाइ मिस्यू हुआ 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 है झाल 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 हुआ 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 झाल प्याल्द लाँ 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 प्राइफ प्रेजाब करें झाल झाल की tirar ञ्पाइब कोई बात नहीं क्या हुआ जान की तुम्हारा हनी मून कैंसल हो गया जुए है लेकिन ख़की क्या करोगी चलो मेरे घर चलते हैं आज मेरे घर्क बैट जल्दी सो गए तुम चलो ना मेरे घर और बातें करेंगे वहीं सो भी जाना तुम ठीक है रुक्याति हैं तुमने खाना खा लिया ना नहीं अभी नहीं हुआ है चलो ना मेरे घर पर ही खाते हैं आजाओ साथ में खाएंगे और बातें करेंगे दुमारी ये साथ मेरे खुमारी झालो वाठे फ्रे टॉलुमारी जा रष्ता हैं सिसे भ ऴुमारी जाओन रधयं हुआ है घएंधमारी जाना फांएंगे खाया भाना भाठे पाएंगे लुछ गád मेअ, ही एताओ लोधी एताओ, लुछ लोधी एताओ, लंग लेताओ लुछ ठाओ उह जोु longtemps हाई गुद मार्निंग गुद मार्निंग जान के आज आप जल्दी उठाए है मेरी मां रही है रेलो एस्टेशन जाना है सी यू लेटर बाई लेटर पिंग टके आप जल्दी बाई लेजी यूमर्निंग झाल जान जान आप जान एए है रेलो टो एन आप जए जान आपा बाई है हुआ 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 कैसे हो फ्लाइट लैंड हो गई नहीं जानों अभी तक काम खातम नहीं हुआ दोपहर की फ्लैट से आउगा इसका मतलब रात बर तुम सोय नहीं हो नहीं अब जानों वन सेकेंड मुझे कॉल आ रहा है मैं बात करता हूं हालो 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 हा गोरी आजाओ मेम सहब आप अभी तक यहीं है गई नहीं नहीं सर को अर्जिंट काम आया था इसलिए हम कर जाएंगे अच्छा कोई काम हो तो बता दीजिए नहीं घर में तो कोई काम नहीं है हां पौधों में पानी डालना है पार फेर से घर में दारू की स्मयल गोरी तुझे दारू की स्मयल आ रही है क्या नहीं मेम सहब अ ठीक है पूरा घर डेटॉल से साफ कर दो अ हां अरे वापस से शराब की बर्गु ओ ममी आओ ना कैसी हो मैं ठीक हूँ तुम कैसी मैं ठीक हूँ इधर दो क्या हुआ इतना लेट कैसे हुआ कुछ पूछो मत सिगनल ना मिलने की वज़ा से आउटर में आधा घंटा रोक के रखा था बोर हो गई मैं तो अच्छा कहां गया मेरा पोटा कहीं नहीं दीख रहा है जल्दी आओ ना स्कूल जाने देर हो रहे मुझे रोज ते तुम टाइम से आते हो लेकिन आच क्या हुआ ठीक है अब मैं शाम में आके मिलता हूं बाई विकी दादी बीटा अभी तुम स्कूल जाने के बारे में किस से बात कर रहे थे दादा जी से दादा से हाँ दादा जी रोज में साथ स्कूल जाते हैं आज आप आए हो इसलिए उन्होंने कहा कि आज मैं नहीं जाऊंगा बहुत दिनों से नहीं आये दादा तो आज कैसे आएंगे बताओ दादा जी कहीं जा रहे हैं आपको अब वहां वहां साथ लिख के जाएंगे ऐसा बूल रहे थे भी बहुत हो गया तेरा पकुएस बंद कर कुल जाना है स्कूल कर टायम हो गया है चलो चलते हैं मां में आफिस आथा हूं ठीक है बेटा घड़ी बाइ मम्मी बाइ बेटा व्युक्त यह सब क्या है राधा डाधा यह बहुत लंबी कहानी है सासुमा आप पहले फ्रेश हो जाएए मैं बाद में बताती हूँ हम हम कर सकती है क्या कि दिए हुढ क्या प्र। क्या क्याओ हुआ क्या कि जिए कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो करद कर दो गोरी, गोरी! गोरी, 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 क्या हो अनिन साहब? गोरी, कुर्से पे उपर फुट्प्रिंट है, कोई है, उपर कोई है गोरी, जाके देखो ना गोरी, छीक है. गोरी, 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 गौरी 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 भूत को देखा उपर है ना कोई मैंने सब देख लिया कोई नहीं है में साब क्या कोई नहीं है पर आवाज तो आई थी आरे मुझे तो कोई आवाज नहीं आई मुझे बाहर कुछ काम है मैं चलती हूँ बाद मैं आती हूँ मेम साब गौरी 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 गौपरी किले किलो कद भौरी बाद मेर मिन आती हूँ अुब कर रच्षक हम रच्षक. हम जार・क्षक Systems क основues बरत पू edible. Church प्लिघ होuan प्लिए प्लिए झाल कि अ कि अ कि वह अर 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 एधिक आ जो झॉडset निम को को दॉटे बगारे बट है जर शरहें आर जर कि वर ता经? चाहिल साइक्याट्रिस से दिखाने के बाद क्या करें, हमें तो ये कुछ समझ में नहीं आ रहा है, और उधर ये विक्की अपने दादा से खेलना बंद ही नहीं कर रहा है, राधा, अरे जानू, आओ ना अंदर आओ, आओ कॉफी पियो, नहीं, जानू, ये मेरी सासू मा है, हमेशा तीर थियात्रा में रहती है, कभी कभार हमारे साथ रहने आती है, सासू मा, जानू का पती और मोहन एक ही ऑफिस में काम करते हैं, ये हमारे पडोस में ही रहते हैं, इन दोनों की अभी अभी शादी हुई है, नमस्ते अंटी, नमस्ते बेटी, आओ जानू, बैठो कल रात हम लोग इनके घर पर 말이 तो वहां पर कोई राज उससे बात करने लगा था कि हमारा विक्की जो लोग दीखते नहीं उनलोगों से बात करता है दूँ क्यूं खेलता है उसे वो आत्माओं पर बहुत विश्वास करते हैं, तेज सालों तक हम लोगों ने वहां पर तंत्र, मंत्र, भूत, प्रेत, बाधा ये सब कुछ देखा हुआ है, उस सब के सामने तो विक्की का इस तरह से बात करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, क्या सासुमा, इस जमाने में भ नहीं, हमारे गर में कोई है, आखिर कौन है, कौन है, मालूम नहीं, मगर कोई मेरी बाल पकड़ के दिवार में पटक-पटक के मुझे माहरा था, कौन है जानकी, कौन है, मालूम नहीं, मुझे कोई भी दिखाई नहीं दिया, रिलेक्स जानो, रिलेक्स, सासुमा, लगता ह मैं जानू किसी बाद से डर गई है हलो है राधा मैं आकाश बोलो जान की फोन नहीं उठा रही है आपके घर में क्या है अरे ऐसे कोई करता है नई जगह पर आप उसे अकेली छोड़ कर चले गए वो बिचारी कितनी घबराई हुई है पता है क्या घबराई है जरह उसको फोन दो दो ना देती हूं मैं जानकी यह लो आकाश का फोन है बात करो सासुमा मैं भी आती हूं जानू तुम्हारा पोन कहां पर तो गवर हां गवरा घब आ गई है तुम घार जाके फोन अपने पांस रखो बार बार राधा की फोन से बात करेंगे अच्छा नहीं लेगेगा, ओके, मैं तुम्हें फोन करता हूँ, भाई, अकाश, अकाश, जानकी, रोम और बेटी, सब ठीक हो जाएगा, कोई नहीं है, लेकिन कोई तो है, कुछ नहीं करेगा, लेकिन कुछ तो करता है, लेकिन, वो मुझे नहीं दिखता हूँ, लेकिन, वो मुझे नहीं दिखता हूँ, तुम्हारा मतलब कोई तुम्हें देखता नहीं है, लेकिन वो आदमी है, तो तुम जानती कैसे हो, वो आदमी है, यही, यही सवाल तो पूछ रहा हूँ, जब वो दिखता नहीं है, तो पता कैसे चलता है, जि मैं ऑरत हूँ, आंटी मेरे मोबाइल से कॉल आ रहा है तुम्हारे मोबाइल से कहा पर है तुम्हारा मोबाइल घर पे है तुम्हारे घर में तो कोई नहीं है ना तो फिर कॉल किस नहीं किया होगा नहीं जानती आंटी चलो तुम्हारे घर चलते हैं नहीं आंटी वो घर में नहीं जाएंगे जानू मैं हूँ ना तुम चिंता क्यों करती हो चलो देखते हैं कौन काल कर रहा है नहीं आंटी चलो बेटी चलो ना चलो बेटी अरे मुझे कोई भूत कुछ नहीं करेगा तुम चलो मेरे साथ तुम्हें डरने की जवबत नहीं है अरे तुम इलकुल मत डरो मैं किसी बूच से नहीं डरती तुम आज आओ चलो अंदर चलो चलो अऊटी अंदर मत चाहिए आंटी मैंने कहा ना तुम डरो मत अंदर चल कर देखते हैं कि कौन है चलो नहीं ऐन्टी नहीं ज़ाओ अंदर बेटी आओ इस घर में कुछ तो है आओ आओ अंटी नहीं नहीं आंटी मुझे नहीं जाना आंटी जानू अपना मोबाईल लाओ तो लेके आओ ना जाओ लेके आओ यह बहुत खतरनात बूत लग रहा है चलो इसके लिए कुछ सोचेंगे रादा फोन करी है हलो जानों तुम दोनों अपने घर में हो सासो मां को फोन दो ना रादा हां हलो बोलो ममी विकी के स्कूल से फोन आया था वो घर आने के लिए जित कर रहा है मैं इस कूल रहा थीक है ठीक है लो चलो बेटी चलो कि अब सुनो जानकी और दूसरी बुरा काम करती है बुरा काम करने वाली इन आत्माओं को हम लोग भूत प्रेत ये सब कहते हैं ऐसी ही कोई बुरी आत्मा तुम्हारे घर में रहकर तुम्हें तंग कर रही है लेकिन उस आत्मा को पता नहीं है कि भगवान के आगे उसकी एक नहीं चलेगी समझ गई न तुम चलो हम चलते हैं आंटी उस घर में नहीं जाना आंटी नहीं आंटी सुनू बेटी अगर तुम इस तरह भैवीत होती रहोगी तो जिंदगी भर छोटी छोटी बातों से डरती रहोगी इस समस्या का क्या समाधान है मैं अच्छे से जानती हूं तुम्हारे अंकल ने और मैंने ऐसे बहुत से केसस देखें हैं चलो मैं बताती हूं उसे घर से कैसे भगाना है मैं दिखाती हूं तुझे चलो मेरे साथ चलो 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 तुम डर्मत कि अब कि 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 पर जानु जाओ बेटी एक लोटा जल्लो उसमें तुलसी का पत्ता डाल कर ले आओ कि जाओ नीलान जनम समाभासम रवी पुत्रम्यमा ग्रजम भूत प्रेत सर्व बाधा दूर करो प्रभू इस घर से भगाओ भूत प्रेत आत्मा को हमारी रक्षा करो प्रभू हमारे ऊपर कृपा द्रिष्टी करो भूत प्रेत की चाया इस घर से भगाओ दो भूत प्रेत से बाधा मुक्त करो नीलान जनम समाभासम रवी पुत्रम्यमा ग्रजम भूत प्रेत सर्व बाधा से हे बजरंग बली इस घर को मुक्त करो भूत प्रेत सर्व बाधा दूर करो प्रभू भूत प्रेत सर्व बाधा दूर करो बजरंग बली हे महावीर भगवान भूत प्रेत से इस घर को मुक्त करो हे बजरंग बली भूत प्रेत सब दूर करो हे महावीर भगवान भूत प्रेत से मुक्त करो इस घर को भूत प्रेत सर्व बाधा, दूर करो प्रभू भूत प्रेत सर्व बाधा, दूर करो बजरंग बली भूत प्रेत सर्व बाधा, हे महावीर भगवान भूत प्रेत से इस घर को मुक्त करो, महावीर जब नाम सुनावे, भूत पिसाच निकट नहीं आवे, जै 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 बजरंग बली, महावीर जब नाम सुनावे, भूत पिसाच निकट नहीं आवे, हे भगवान बजरंग बली, भूत प्रेत नश्ट करो, भूत प्रेत का नाश क इस घर को प्रेत बाधा से मुक्त करो हे भगवान बजरंग बली। बूत का बगाओ बूत मेरे बार निकट नहीं आवे बूत का बगाओ बूत बगाओ बूत प्रेत निकट नहीं इस अचिए एसके पारी हो इस दे उचिएवां प्रेत बह्मान भीजसार START Japan दोत़् इस ब का ब самой की निकट नहीं साथी जानूच जानु जानूच एंबूलेंज भी आई थी किसके रही आई थी मौहत की माँ आपनी घर में आई थी ओपर से जानू ऐंगे देखनें तरौब नीचे गिर फ्रक्त कॉन गिराएगा चलो में देखता हूं पशलत मैं आपश जानू मैं हूना चलो उन्दर नहीं आझाश हम अंदर नहीं जाएंगे आखाश प्लीज जानू वह थम व्त स्रोग सै नहीं थी रैलक्स रेलक्स जानू वहां नहीं काम करteri हो के रही कारी में याठ जानू क्या हुआ बता हुआ हमारे घर में भूत है उस घर में भूत है मुझे से क्या किया जानते हो ङौरे मेरें बाल पकड़के मुझे दिवार कोड़ करतीं mnda tag ठीक है, मैं उस बोच से मिलना चाहता हूँ, चलो मैं नहीं जाओंगी घर में क्यों नहीं आओगी जानू वो घर में बूट है ठीक है, ओके तो मैं उस घर में जाना पसंद नहीं है, तो मैं भी नहीं जाओंगा हम लोग कल अस्ट्रेलिया जाएंगे वहां से आने के बाद दूसरा घर देखेंगे, सिर्फ आज रात उस घर में रहेंगे, चलो अब मैं उस घर में एक दिन, एक रात भी नहीं रुख सकती प्लीज आकाश, प्लीज ठीक है जानू ओखे, आज रात में हम होटल में रुकेंगे, हमारे बैक्स पैक कल लो, ठीक है, चलो हम बैक्स लेकर होटल में चलते हैं, अच्छा ठीक है तो मंदर मज जनम में अंदर होके आता हूँ, अब तो ठीक है ना, आकाश, तुम मझे मंदर लेके चलो प्लीज ठीक है चलो, आओ, चलो, चलो हेलो, अकाश, मा कैसी अब, आइस्यू में है, मल्टिफल फ्रेक्चर, सरीफल इमिग्रेट्स, जानो और मैं होस्पिटल आ रहे हैं, अभी मताओ यहां पर, आइस्यू में अलाउ नहीं करते हैं, तुम कल रात सोय नहीं बोल रहे थे, हम कल मिलते हैं, आरी ओके, आम ओके य का, मिलते हैं, आलाउ नहीं करते हैं, कि आहाँ है, नहीं है, तो पर या नीचे है, का सुफेग से पास है, जनु प्लीज कम इंसाइड, कुछ नहीं होगा शहाँ च्या हुआ अकश? आयर भंक्चर हो गया हाँ डिक्की में स्टेपनी देख्गा हुआ तो गोड आइकांट बिलिव दिस क्या हो आकाश दोनों टैड्स पंक्चर हो गए तो अब ही क्या करें वेट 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 आइम थिंकिंग मैं कैप के लिए फोन करता हूँ अब यह वालो एक सिटी कैप कनकपुर में किस जेका पर सार कनकपुर रोट से दस किलो मेटर अंदर अंदर आएंगे तो कौन कोड विला मिलेगा वहां के कॉल करना सारी सर उस रोड पे कोई कैप सर्विस नहीं सार हैंक यू वेरी माच यह बाइट हेलो, रेट्यू कैप? हेलो, कैप चाहिए कनेकपो रोड में कैप सब बिजी है सर यहां आने के लिए मिनमम टू आवर्स लगेगा अरे, बैंगलोर से 33 किलोमेटर है सिर्फ उसके लिए दो घंटे वो एर, यह भी कैप सर्विस नहीं है सर आप वेट करेंगे, तुम भेजता हो, मिनमम टू आवर्स लगेगा थैंक यू वेरी मॉच अरे, हम होटल में क्यो रहेंगे? मोहन का घर खाली है, हम वहां रह सकते हैं येस बोलो, मोहन, तुम्हारे घर की चावी चाहिए कहां पर है? मेरे घर की चावी, लेकिन क्यों? कुछ नहीं, एक छोटी सी प्रॉब्लम है आज रहा तुम्हारे घर में रहना चाता हूँ गोविन के पासे उससे ले लो, वो दे देगा थैंकियो सो मज, बाई गोविन के पास एक चावी है, मैं ले के आता हूँ मैं चलती हूँ गोविन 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 सर, बोलिये सर, कहा हो तुम सर, मैं गोविन को गोव छोड़ने के लिए बस टेंड जा रहा हूँ महन सर की चावी कहां पर है मेरे पास है, सर अब शेह क्या हुआ अपनी पत्नी को गोव भेजने के लिए बस टेंड गया है हाँ चलो चलते है हाई अकाश, तुम कहा हो? घर के पास हो यार हैदराबाद से कब आए? दोपहर में आया था मुझे यार तेरी एक छोटी सी हेल्प चाहिए क्या हेल्प चाहिए? यार मेरी कार का टैर पंचर हो गया तुम सिटी तक हमें ड्रॉप कर सकते हो गया और सौरी यार मैं मैंसूर जा रहा हूं मेरी वाइफ की डिलिवरी है ना इसलिए ओ ये बात है एन्यवे ओल दबैस थैंक्यू यार बाहे गुद इड़निंग टेटियो कैप मैं हू यार काने परोट से कॉल किया था मैंने बोला था ना सर वहां आने में कम से कम दो घंटे लगेंगे ओके नो प्रोब्लम कैप भेच दो कनेकपुर रोट से पांची किलोमेटर अंदर रहेंगे तो कौन कोड़ विला मिलेगा में रोट पे आके कॉल करने के लिब ओके सर जानू कैप आने में दो घंटे लगेंगे तब तक हम यहां रहेंगे क्या जानू डून्ट भी सीली अपने घर में जाने के लिए डिर कैसा वुल्ह प्लीज ने चुप चांच गारे आ जिरग आप 20 पिशम्ट शयुक्रहत शीए ज़ां समझ नहीं ज़हां बमाट्न ऐम इसभार हो में तJanição के बहले हो।imes था मीजी districts यहां? बोग लगी है वे वे खाने के लिए कुछ भी नहीं है बाहर जा रहे है ये सोच कर पूरा फ्रेज खाली कर दिया हईलो रेडियो कैप हेलो सर में नारायन बोल रहा हूँ हाँ बोलो सर में कनकपूर पिक अप के लिया है लेकिन उनका फोन स्विच उफ है सर हाँ उसने कोई और कैब ले लिया होगा तुम वापस आ जाओ ठेक है सर कैब वाली को फोन के दो गंटे हो गए लेकिन अभी तक नहीं आया ओप, I can't believe this बैटरी डेट हो गई तुम्हारा फोन का है राधा की घर में होगा थाइंक यू वेरी माच मेरा चार्जर कहा है टीवी के नीचे वाली कबड में शेट आकाश ओशेट आकाश कहा जा रहे हो आकाश कहा है आकाश कहा है आकाश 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 अकाष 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 देगा है क्षस्पट्ट्ट्ट्ट։ डॉक्टर मां कैसी है डॉक्टर डॉन्ट वरी उनके जान को कोई खत्रा नहीं है डादी क्या है दादी मर गई दाडी क्या हो डादी डादी मर गई है सासुमा नहीं रहे क्या हुआ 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 है क्या हुआ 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 अकाश अकाश हेई, गो आने अकाश अकाश डादी, आप रोना बंद करिये, दादा मना कर रहे हैं एई, तुम थोड़ा चुप रहो मा के मौत का वैसे भी बहुत दुख है मुझे तुम दादा की कहानी मत सुनाओ मुझे डादी, दादी के साथ दादा जी किसी अच्छी जगे पे जा रहे हैं वो दोनों वहां बहुत खुश रहेंगे, ऐसा बूल रहे हैं प्लीज स्टॉप इट, विकी प्लीज डादी, आप हर रोज दादी के फोटों से माफी मांगते हो न दादा ने आपको माफ कर दिया है इसके बाद आप सॉरी मत मांगना मौहर मौहर प्लीज स्टॉप इट विकी मौहन शांत हो जाओना रादी का ये बात मेरे अलावा और कोई नहीं जानता है तुम माफी मांगते हो किसलिए डादी की वज़े से मम्मी डादा मर गए थे क्या पिता जी मेरे साथ रहने के लिए बेंगलूरू आए थे पापा मैं ओफीस आके आता हूं बेटा मुझे तकलीफ हो रहे है बेटा कल ही सारे टेस्ट किये थे ना डॉक्टर ने कहा कि कुछ भी नहीं है आप छोढ़ी जोढ़ी बातों पर टेंशन क्यों लेती हो पापा अराम करो कुछ नहीं होगा मैं शाम को आता हूं वह बात नहीं ही बेटा मेरी बात पBl All begub को कुछ नहीं होगा पापा मैं आता हूं आराम करो आप बेटा बेटा beटा borrow मैं शाम को ओफिस से घर आया तो देखा पापा मैं तुम्हारा के नहीं किया था अगर उस दिन में तुम्हारे दादा को होस्पिटर ले कर जाता तो आज दादा तुम्हारे साथ में रहते बेटा अकाश मुझे ड़ लग रहा है अकाश चल दी आओ फ्लीज अकाश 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 तो जब काश अकाश प्रूल प्रूल आकाश, प्लीज गॉम आकाश आकाश, तुम क्या कर रहे हो, मुझे डर लग रहा है, आकाश, जल्दी आओ, आकाश, डैडी, आकाश अंकल और जान की आंटी भी अब बढ़ जाएंगे, डैडी, कैप्टेन राजू उनको मार देगा, उसमें बहुत शक्ती है, इसलिए डादा देगा, अब दादी को नहीं बचा पाए, डैडी, आओ शिट, बोहाँ, बोहाँ, आकाश, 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 तुम कहां अर्थ क्या किया तुमने नीचे किसी को दिखा क्या आकाश तुम क्यों बात नहीं कर रहे हो प्लेंस संधिंग कि मीचे तुम क्या करके आयां अहां seizure क्या कि ये क्या डृंक कि स्मयल आरी है निच तुम्यक्त टर्म डिख़ा क्या कि बोल। बोलो ना आकाश कोई दिखा क्या तुम्हें क्यों कुछ नहीं बोल रहे हो देखा किसी देखा मुझे देखा हाँ मैंने तुझे देखा क्या क्या बोल रहे हो हाँ मैंने तुमको देखा तुमको नहाते वक्त सोफे पे बैठते वक्त मैं तुम्हें अच्छी तरह से देख र मैं तुमको कपड़े पहनते वक्त तुम्हारी सुन्दरता को देखता हूँ वाट्स रॉंग विध यू आकाश मैं सहे नहीं कर पा रहा हूँ देख कर चुप नहीं रह सकता वाट यू सेइंग आकाश तुम्हारे कुवारेपन को खत्म करना है मैं तुम्हारी जवानी लोटना चाहता हूँ आकाश तुम्हारी सुहागराद से मुझे मुक्ती मिलेगी आकाश सुहागराद तुम्हारी होगी मुक्ती मुझे मिलेगी शटाव आकाश जानू? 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 जानू कहा हो तुम आओ जानू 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 तुम उझसे बश्कर कहीं नहीं जा सकती जानू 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 तुम बश्कर कहीं नहीं जा सकती झाल झाल कहां हो तुमारी सुहागरात मेरे साथ ही होगी जानू खेल खेलना बंद करू जानू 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 खेल मत केलो जानू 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 तुम मेरे पास मताओ, आकाश, मत पास आओ, प्लीज, आकाश मत तुम्हें बता रही हूं, देखो मेरे पास मताना, मताना, पास मताना, मैं बोल रही हूं, तुम्हारी स्वागरात मेरे साथ होगी जानू, मेरे पास मताना, आकाश, पास आओ जानू, मेरे पास बताना मतमान तुम मेरे पास बताना आकाश जानू जो एास बताना के जान्फ करे करे राद लुम मेरे? सर, सर, अरे सर, अरे सर, सर, जानू, जानू, तुमने मेरे साथ बहुत केल केल लिया, मैंने तुम से पहले ही कहा था, आज तुम्हारी सुआगराद मेरे साथ होगी, और मुझे मुट्टे मिल जाएगी, हाहा, आखाश, आखाश, जानकी, आखाश, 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 जानकी क्या हुआ सर चलो खोलो इसे सर मैं खोलता हूं इसे सर यह अंदर से लौक है लगता है फिर धक्का मारो जानकी क्या है तो फिर वो बेट से नीचे गिरता है बेट शीट के अंदर घुश जाता है तुम्हें दिवार में पटक पटक के मारता है वो तुम्हें मारने के लिए सब कुछ करता है लेकिन रेप नहीं किया हाँ सर यह कैसी प्रॉब्लम है भगवान की शक्ति के आगे भूत के शक्ति कुछ नहीं होती दुष्ट शक्ति हमें कुछ नहीं करेगी दुष्ट शक्तियां अपनी चाहत पूरा करने के लिए हम लोगों को वो सिर्फ डरा सकती है और वो लोग हमारा कुछ नहीं बिगार सकती है हमारा कुछ बुरा करने क लिए इन आत्माओं को शरीर की जरूरत होती है, आत्माओं के पास शरीर नहीं है, ये बात भूल कर वो अपनी इच्छा पूर्टी करना चाहती है, लेकिन वो ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर पाती है, उदारंग के लिए वो खाना खाना चाहती है, तो उस खाने को वो सिर्फ द संपρ evaluation से अज़िकर तो यह इन्हेंहों on हम तो तुम अपने आपको बचाने के लिए अपने पति पड़कत कर जा़कुक तुम कर दिया ख़ है सर इसकी बात सुनिये सर हम सनो है जो तुम मुझसे बता रहे थे वो साहब को भी बताओ सर वो कॉलोनी बनाते समय कॉंट्रेक लेवर को लेकर आया था सर सब लोग उने कैप्टन राज कैप्टन राज कहके बुलाते थे सर वो आदमी नहीं वो राक्षस था सर वो किसी भी लड़की को नहीं छोड़ता था सर नहीं नहीं मुझे कुछ मत करो मुझे छोड़ दो मुझे कुछ मत करो नहीं वो छोटी बच्ची को भी नहीं छोड़ता था सर एक दिन मेरी जवान बेटी को रेप करके उसे मार दिया सर, वह बहुत कमीना था सर, इसलिए हम सब लोग मिलके पेपटन राज को खत्म कर दिया सर, हमने उसके टुकडे टुकडे करके, कंक्रीट में मिक्स करके दीवार बना दिया, यही हुआ था सर, टोरी वेरिफाइ किये थे, कर दिया सर, यह बताइए टाइम पिरियड में राजु नाम का व्यक्ति कहीं खो गया है सर, जिसकी कम्प्लेंट उसकी पत्नी विजय नगर पॉली स्टेशन में किये, अभी भी उसका नाम मिसिंग लिश्ट में है सर, उसकी फोटो बेजो, ठीक है सर, सु, तुम्हें रेप करने आया वो भूत है, और वो भूत कैप्टन राज की आत्मा है, हाँ सर, मदमती जी, यस सर, CRPF, CISF, CID, CBI, Task Force, Special Task Force, KTF Log Rounds, क्या सब यहां हैं, नहीं सर, सब को फोन करके बोल दो, यस सर, सब और ओफिसर्स को बुलाने के बाद अरыш्ट करने के लिए बोलो, यस सर, हम कनेकपुला रोड में जाके एक दानत रिक को लेकर पता लगाते हैं, यस सर, हाँ, तो भूत भूत वहां पर गष्ट, हलो, वो भूत वहां पर है, नहीं, नहीं, तो फिर कहां है, यहीं पर है, कि यहां कि यहां कहां मेरे बगर में पागल की तरह बात मत कर सेल में डाल दूंगा सर रात हो गई है लेडिस को रात में पुलिस स्टेशन में नहीं रख सकते हैं सर ठेक एसे भेज़ दो ले जाओ उसे हेलो कलता समझे कैप्टन राज के बारे में बात करना है ले जाओ उन्हें सर्थ, कैप्टर राजी की फोटो सर्थ हुआ गोजड़ लगारास प्राइब है खालास परदाई भी भी खालास प्राइब है अधे लग है। झाली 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 हम को. झाली लग, झाली लाओ, झाली लाओ झाल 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 कर दो अा के अंजब करभा के ने ऊनुदा समय जद लग bara चैनला करते पिर बनुदा का अो करे मिम् आहिं से तो करदल चैनले आुका दो घॉ自 historians का आहिं आहिंग सुर्णाटर चैनलेदी इस का बनुदाना का शॉब इस चे फिर पंददा प산. झाल झाल झाल